हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो NEET 2021 के सभी स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है, जो भी students all India quota MCC के थ्रू अपनी counselling कंडक्ट करवाने वाले हैं। तो गाइस फाइनली एमसीसी ने एक नोटिस जारी कर दिया है और कुछ counselling के अंदर नियम है जो कि चेंज कर दिए हैं, ठीक है। तो आज कौन-कौन से जो नियम्स है वो बदले हैं, कौन से रूल रेगुलेशंस चेंज हुए हैं, क्या नया नियम लागू हुआ है, वो पूरा डिस्कशन आज मैं इस वीडियो में करने वाली हूँ। तो गाइस सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चाहे आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, क्योंकि आपके सभी स्टेट से रिलेटेड की पल पल की अपडेट आपको इस चैनल के ऊपर अवेलेबल मिलेगी। अब देखिए हम चलते हैं NEET counselling 2021, जो कि बोला जा रहा था कि 6 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट की फाइनल हियरिंग होगी और हियरिंग के बाद ही जो counselling है वो स्टार्ट की जाएगी। तो गाइज एमसीसी ने उससे पहले ही अपने कुछ रूल्स रेगुलेशंस चेंज किए हैं जिनके बारे में बताया है। तो देखिए, तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पहले जो counselling कंडक्ट होती थी, होती थी जैसे NEET 2020, 2019, 18, 17 की अगर हम बात करें तो जो counselling होती थी, जैसे राउंड वन की counselling हो गई, राउंड टू की counselling हो गई, उसके बाद जितनी वैकेंट सीट बच, बच जाती थी तो वो सभी स्टेट से स्टेट कोटा में मूव कर दी जाती थी और उनके थ्रू फिल की जाती थी। तो जो स्टेट कोटा के स्टूडेंट्स होते थे उनको बेनिफिट होता था, ठीक है, क्योंकि 85% रिजर्वेशन तो उनका है ही और 15% के अंदर भी जो सीट्स रिमेनिंग रह जाती थी और अच्छे कॉलेजेस की सीट होती थी तो स्टेट कोटा के स्टूडेंट्स को बेनिफिट मिलता था। अब देखिए गाइस क्या कर दिया है एमसीसी ने फाइनली बोल दिया है कि अब दो राउंड ना करवा के वो फाइनल चार राउंड कंडक्ट करवाएगी, ठीक है। अभी भी स्टूडेंट्स को प्रॉफिट होने वाला है, ठीक है। आ, तो देखिए NEET counselling 2021 medical counselling commission जो कि एमसीसी है, आ, जो counselling कंडक्ट करवाती है 15% सीटों की, ने कहा है कि NEET यूजी कोर्सेज में All India Quota की सीटों पर counselling चार स्टेप्स में आयोजित की जाएगी। एमसीसी की ओर से NEET यूजी counselling का आयोजन यूजी कोर्सेज की All India Quota की 15% सीटों और पीजी की 50% सीटों के लिए किया जाना है। एमसीसी की नोटिस के अनुसार चार स्टेप्स की counselling A I Q round one, all India quota round two और all India quota mop up round and all India quota stray vacancy round में होगी, ठीक है। तो आपके बाद चार राउंड आपके होने वाले हैं, round one, round two, mop up round and then stray vacancy round. तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस नई counselling पॉलिसी को मंजूरी दे दी गई है, ठीक है।
पहले जो दो राउंड्स होंगे, दो राउंड के बाद जो खाली सीट्स होगी वो राज्यों को वापस कर दी जाती थी पहले, ठीक है। लेकिन इस बार ऐसा नहीं किया जाएगा, उन सीटों को मॉपअप राउंड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड की counselling से भरा जाएगा। आपको बता दें कि NEET का रिजल्ट 1 नवंबर 2021 को जारी कर दिया गया था, लेकिन मामला सुप्रीम कोर्ट में होने की वजह से counselling प्रक्रिया अभी शुरू नहीं हो पाई है। सुप्रीम कोर्ट में नए आरक्षण जो न्यू रिजर्वेशन जो लगा था उस रूल पर, नीति पर 6 जनवरी 2020 को हियरिंग होनी है। तो गाइस 6 जनवरी को फाइनल जो हियरिंग होगी सुप्रीम कोर्ट की, counselling उसी के बाद कंडक्ट करवाई जाएगी। लेकिन कुछ एमसीसी ने अपने रूल्स चेंज किए हैं, वो यही चेंज किए हैं कि अब दो राउंड कंडक्ट ना करवाने के बजाय चार राउंड कंडक्ट करवाए जाएंगे। पहले राउंड वन और राउंड टू की counselling होने के बाद जो सीटें वैकेंट रह जाती थी वो स्टेट कोटा के थ्रू फिल की जाती थी, मतलब स्टेट कोटा में मूव कर दी जाती थी। लेकिन गाइज अब ऐसा नहीं होने वाला है, स्टेट कोटा में कोई भी सीट मूव नहीं की जाएगी। अब जितनी भी सीट होगी आपकी एमसीसी के थ्रू ही फिल की जाएगी। चार राउंड कंडक्ट किए जाएंगे, round one, round two, mop up round and stray vacancy round, ठीक है। तो गाइज अभी भी आपको अगर कोई डाउट रह जाता है आपका इन सबसे रिलेटेड तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइज।